जय हिंद, Future Of India और आप सभी लोगों का स्वागत है। मैं हूं हिमांशु कुमार। इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कुल दो स्टॉक के बारे में। एक का नाम है globe textile india ltd और दूसरे का नाम है Johnson pharmacare लिमिटेड। देखिए, मार्केट के लिहाज से देखेंगे तो दोनों कंपनियां पेनी स्टॉक की श्रेणी में आती हैं, लेकिन रिटेल निवेशकों की यह दोनों ही कंपनियां पहली पसंद है। इनमें रिटेल निवेशकों का ही पैसा ज़्यादा लगा हुआ है। यदि Johnson pharmacare की बात करें तो इसमें तो हंड्रेड परसेंट रिटेल निवेशक ही हैं, क्योंकि प्रमोटर्स इसमें बिल्कुल नहीं है। इसीलिए रिटेल निवेशक इन कंपनियों के बारे में जानने के लिए हमेशा उत्सुक रहते हैं। तो हम भी आज इस दोनों कंपनियों के ऊपर वीडियो लेकर आए हैं। दोनों कंपनियों के क्वार्टर टू के रिजल्ट भी आ गए हैं। रिजल्ट कैसे आए उसके बारे में भी आपको बताएंगे। साथ में आपको यह भी बताएंगे कि रिजल्ट के बेसिस पर कंपनियों के share price आने वाले दिनों में कैसे रह सकते हैं और हमें आगे करना क्या है इन दोनों स्टॉक में। लेकिन शुरुआत करते हैं globe textiles से। देखिए, globe textiles textile सेक्टर की छोटी सी कंपनी है और शानदार कंपनी है। शानदार कंपनी इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि यह सिर्फ टेक्सटाइल प्रोडक्ट नहीं बनाता है। हालांकि टेक्सटाइल प्रोडक्ट जो फैब्रिक हो गया, फैब्रिक जीन्स हो गया, यार्न हो गया, ये सब बनाता ही है, लेकिन इसके अलावा इस टेक्सटाइल के लाइन में ट्रेडिंग भी करता है। ट्रेडिंग कहने का अर्थ ये हुआ कि जो प्रोडक्ट यह बनाता है उसमें बड़े पैमाने पर खरीद फरोख्त भी कंपनी करती है। तो जो कंपनी ट्रेडिंग करती है अपने ही प्रोडक्ट के लाइन में, वो उसे बढ़िया माना जाता है। तो आज के दिन भी इस स्टॉक में तकरीबन एक से डेढ़ परसेंट की तेजी गिरावट देखने को मिली है। और ये गिरावट का दौर कोई नया नहीं है, पिछले कुछ दिनों से इसमें गिरावट चल रहा है। पिछले एक सप्ताह हम देखेंगे तो इस स्टॉक में तकरीबन पाँच परसेंट के आसपास गिरावट देखने को मिली है, जबकि क्वार्टर टू के नतीजे भी हाल ही में आए हैं। अभी उसके बारे में बात होगी, लेकिन ये जान लीजिए कि पिछले एक माह में भी स्टॉक तकरीबन चौदह परसेंट के आसपास टूट चुका है। अब आप पूछ सकते हैं इसमें गिरावट क्यों चल रहा है। देखिए, अभी सिर्फ टेक्सटाइल सेक्टर की यदि बात करें तो यही एक कंपनी नहीं है जिसके स्टॉक में आपको रेड निशान दिखाई दे रहा है। बाकी कंपनियों को जो आप देखेंगे, चाहे वो ट्राइडेंट हो या पेज इंडस्ट्री हो, टेक्सटाइल सेक्टर की जितनी भी कंपनियां हैं सभी के स्टॉक में रेड निशान दिखाई दे रहे हैं। तो globe textile ये कोई अलग नहीं है। जब इस सेक्टर की दूसरी कंपनियां और इससे अच्छी और बड़ी कंपनियों के रेड निशान दिखाई दे रहे हैं स्टॉक, उनके स्टॉक में रेड निशान दिखाई दे रहे हैं, तो ये एक बहुत अच्छा परफॉर्म करते हुए आपको नहीं दिखेगी। हमें यहाँ समझना होगा कि कंपनी के फंडामेंटल धीरे धीरे मजबूत हो रहे हैं, लेकिन तेज़ी नहीं आने की वजह यह है कि बाकी इस सेक्टर की दूसरी कंपनियां हैं उनमें भी गिरावट का दौर चल रहा है। आपको क्वार्टर टू के रिजल्ट के बारे में बताएं तो अभी इस कंपनी के जो क्वार्टर टू के नतीजे आए हैं उसमें इस कंपनी का रेवेन्यू तकरीबन सौ करोड़ के आसपास हुआ है। हालांकि इस बार थोड़ा कम हुआ है, जबकि पिछले क्वार्टर में आप देखेंगे तो यही रेवेन्यू तकरीबन एक सौ चौदह करोड़ के आसपास था। लेकिन अच्छी बात यह है कि इस कंपनी का प्रॉफिट बढ़ा है। क्वार्टर टू में इस कंपनी का प्रॉफिट बढ़कर एक करोड़ छाछठ लाख हो गया है, जो कि पिछले क्वार्टर में सिर्फ एक करोड़ साठ लाख था, यानी तकरीबन छः लाख का प्रॉफिट हुआ है पिछले तीन माह में। आप पूछ सकते हैं कि जब कंपनी की कमाई नहीं हुई तो ये प्रॉफिट बढ़ा कैसा है। प्रॉफिट इसलिए बढ़ा है क्योंकि कंपनी की अदर इनकम बढ़ गई है और कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन बढ़ गया है, इस वजह से कंपनी का प्रॉफिट बढ़ा है। अब यदि बात करें इस स्टॉक में हमें करना क्या है तो देखिए, अभी यह स्टॉक डाउन ट्रेंड में है, तकरीबन चार रुपये पैंसठ पैसे के आसपास इस स्टॉक का प्राइस चल रहा है और डाउन ट्रेंड में है तो यह अभी नीचे जाएगा, प्राइस नीचे जाएगा, क्योंकि टेक्निकल एनालिसिस जो प्राइस सेक्शन होता है वो हमें पहले बता देता है और फंडामेंटल बाद में बताता है। तो प्राइस सेक्शन के हिसाब से आने वाले कुछ दिनों के अंदर प्राइस और नीचे जा सकता है और कहाँ तक जा सकता है तो इसका जो पहला सपोर्ट लेवल निकल कर सामने आ रहा है वो आ रहा है चार रुपये और उसके बाद का जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है वो तकरीबन साढ़े तीन रुपये के आसपास है। यहाँ तक प्राइस हालांकि साढ़े तीन रुपये तक नहीं जाएगा, चार रुपये के आसपास तक जाएगा, वहाँ से फिर सपोर्ट लेके प्राइस ऊपर उठेगा। तो जो लोग ऊपरी लेवल पर बाई करके फंसे हुए हैं उन्हें इसमें बने रहने की ही सलाह है, निकलने की गलती मत कीजिएगा, या यदि बहुत ज़्यादा लॉस हो रहा है और काम के पैसे आप इस स्टॉक में लगा दें तब बाहर निकल सकते हैं। उम्मीद करता हूँ इस स्टॉक के बारे में आपको जानकारी मिल गई होगी। अब हम लोग चलते हैं अपने अगले स्टॉक की तरफ जिसका नाम है Johnson pharmacare लिमिटेड। आप इस कंपनी के नाम पर मत जाइए क्योंकि ये कंपनी फार्मा सेक्टर से बिल्कुल बिलोंग नहीं करती है, कोई दवा नहीं बनाती है, ना ही कोई मेडिसिन बेचती है। कंपनी जब उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में बनी थी उस समय इसका नाम था Robinson world wide trade limited. इस नाम में देखिए ट्रेड लगा हुआ है। ये company basically trading services provide कराती है। ट्रेडिंग के बिजनेस से कंपनी जुड़ी हुई है, मतलब कोई प्रोडक्ट नहीं बेचती है, सर्विसेज देती है। तकरीबन 40 करोड़ के आसपास इस कंपनी का मार्केट कैप है। इसके दिन थोड़े से अच्छे चलते हुए दिख रहे हैं क्योंकि आज के दिन भी इस स्टॉक में तकरीबन तीन परसेंट के आसपास तेज़ी देखने को मिली है। अब देखिए ये तेज़ी ऐसा नहीं है कि कंपनी के क्वार्टर के नतीजे काफ़ी अच्छे आ गए हैं इसकी वजह से देखने को मिल रहे हैं। मैं तो बार बार कहता हूँ क्वार्टरली रिजल्ट से कंपनी के share price का कोई लेना देना नहीं होता। क्वार्टरली रिजल्ट बहुत अच्छे नहीं आए हैं। कंपनी के जो कमाई हुई है इस क्वार्टर में बिल्कुल जीरो हुआ है और कंपनी इस बार प्रॉफिट से लॉस में चली गई है। कंपनी को तकरीबन चार लाख के आसपास लॉस हुआ इस क्वार्टर में। अर्निंग पर शेयर तो बिल्कुल नहीं बढ़ा है, इसलिए क्वार्टरली रिजल्ट पर मत जाइए। टेक्निकल एनालिसिस यह कहता है कि इसका एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है इक्यासी पैसा के आसपास। उस स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल के ऊपर जब इसका प्राइस निकलेगा तभी इस स्टॉक में अच्छा खासा ये तेज़ी जो देखने को मिल रहा है वो बना रह सकता है, वरना ये तेज़ी शॉर्ट टर्म में देखने के लिए मिल रही है, आगे चल कर फिर इसमें गिरावट भी देखने को मिलेगा। यदि बात करें फंडामेंटल की तो फंडामेंटली स्टॉक बिल्कुल स्ट्रॉन्ग नहीं है क्योंकि और प्रमोटर्स तो इसमें है ही नहीं, इसमें सिर्फ रिटेल निवेशक हैं। इसका कर्जा जो है धीरे धीरे कम तो नहीं हो रहा है, जितना पर है उतना ही पर ही पिछले कई क्वार्टर से बना हुआ आ रहा है क्योंकि कमाई नहीं हो रही, तो जब कमाई नहीं हो रही तो कंपनी कर्जा कहाँ से चुकाएगी। रिजर्व भी बढ़ नहीं रहा है, धीरे धीरे कम ही हो रहा है कंपनी का फ्री कैश फ्लो। इसलिए यदि इस स्टॉक में आप ऊपरी लेवल पर बाई करके फंसे हुए हैं तो आपके लिए सलाह ये रहेगा कि कंपनी का share price साठ पैसा तक जा सकता है, वहाँ तक इसका सपोर्ट लेवल है। वहाँ तक जाने के बाद यदि ठहर जाता है तो ठीक है, वरना नीचे चला जाता है तो आप भी इस स्टॉक से एग्जिट हो जाइएगा, इसमें बने रहने की कोई ज़रूरत नहीं है, वरना आपको नुकसान ही होगा। उम्मीद करता हूँ दोनों स्टॉक के बारे में जो बातें मैंने आपको बताई आप अच्छे से समझ पा रहे होंगे। मन में यदि कोई सवाल है, कोई कन्फ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। पर्सनली मुझसे जुड़कर बातें करना चाहते हैं तो आप मुझे Instagram पे फॉलो कर लीजिए। और यदि आपके पास शेयर बाजार में इन्वेस्टमेंट करने के लिए डीमेट अकाउंट नहीं है, आप बेस्ट डीमेट अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप Angel One के साथ अपना Free Demat Account ओपन करा सकते हैं। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।